दोस्तों, मैं हूं सरोज शर्मा और आप देख रहे हैं हमारे channel Haryana update daily news. बात करेंगे रेवाड़ी की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, आप सभी को बताता हूं कि अमरनाथ यात्रा पे लोग गए हुए हैं, अलग अलग शहरों अलग अलग जगहों से लोग गए हुए हैं। तो आपको बताता हूँ रेवाड़ी के लोग भी अमरनाथ यात्रा में फंसे हैं। देखिए, पूरी खबर आपको बताता हूँ। पूरी खबर ये कि जो अमरनाथ की पवित्र गुफा के पास बादल फटने से सैलाब आ गए, जिसमें काफ़ी लोगों की जान चली गई और कई लोग अभी तक लापता हैं। रेवाड़ी के भी कुछ लोग श्रद्धालु जो हैं वो गए थे वहाँ पर, और दे आपको बता देता हूँ, हमें जो न्यूज़ मिली है उसके हिसाब से वे सभी वहाँ पर सुरक्षित हैं, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि जहाँ पर हम फंसे हुए हैं वहाँ से आगे जाने के लिए मना किया हुआ है। हालांकि प्राकृतिक विपदा के बाद भी श्रद्धालुओं की श्रद्धा और उत्साह में कोई कमी नहीं है। उन्होंने कहा था कि हम 28 लोग के आसपास, एक जत्था गया था उनका 28 लोगों के आसपास, इसमें चार महिलाएं, दो बुजुर्ग भी शामिल हैं। हम पहलगाम तक पहुँचे थे, जो बता रहे मैं उनको, जो आपको बात बता रहा हूँ, उनकी जो जबानी है वो बता रहा हूँ, वो पहलगाम तक पहुँच चुके हैं। उनके अनुसार उन्हें एक दिन पहले ही जो पवित्र गुफा के निकट पहुंच जाना था, लेकिन जम्मू में भगवती कैंप में उनको रोक दिया गया। वहाँ से शाम को ही यहाँ पर पहुँचे। आपको बता देता हूँ कि देखिए, उनको पहले ही रोक दिया गया और लगभग 48 किलोमीटर दूर है वो गुफा से, जो भी है पवित्र गुफा उससे दूर है। आपको बता देता हूँ, दूर दराज से बड़ी संख्या में श्रद्धालु वहाँ पर पहुँचे, जिनको पहलगाम में रोके रखा है, क्योंकि आगे जो अभी है रास्ता बिल्कुल क्लियर नहीं है। वो बता रहे हैं कि वहाँ पर लगातार बारिश भी हो रही है, जिसके कारण हम कह सकते हैं उनको आगे नहीं भेजा जा रहा। इसके बाद दूसरी बड़ी खबर आपको बता देता हूँ। देखिए, रेवाड़ी में अब ये परेशानी बढ़ेगी। आप सभी को पता है कि तीज का त्यौहार आने वाला है, लोग पतंग उड़ाते हैं और काफ़ी मनोरंजन भी करते हैं। इसके चलते आपको बता देता हूँ, पिछली बार एक व्यक्ति का चाइनीज़ डोर के कारण गर्दन कट गई थी, जिसका 11 महीने बाद भी अब भी उसके वहाँ पर निशान है और जब बोलता है तो बोलने में दिक्कत आती है। आपको बता देता हूँ कि ज़िले में कई लोग हैं जो कि डोर से, घाव से, मतलब हम कह सकते हैं झेल चुके हैं। इन्हीं में से मोहल जो मोहल्ला कायस्थवाड़ा है, वहाँ पर एक बावन वर्षीय व्यक्ति है जिसे 11 महीने पहले साइकिल पर चलते समय चाइनीज़ डोर में उसकी जो गर्दन मतलब कट गई थी उससे। इसके बाद अस्पताल में इलाज करने के बाद उनकी उसकी जान तो बच गई, लेकिन कट का निशान बरकरार है और अभी भी बोलने में कई बार दिक्कत का सामना करना पड़ता है। देखिए, अब तीज का त्यौहार है, आप लोग संभल कर चलिए, क्योंकि ये जो रेवाड़ी के लोगों के लिए एक परेशानी है और हर जगह की परेशानी है कि जो डोर है चाइनीज़ डोर, उनसे गला कट जाता है, किसी का हाथ, उंगली, मुंह कट जाता है, ये चीज़ें कट जाती है, तो आप लोग भी संभल कर रही है। रेवाड़ी की जितनी बड़ी खबरें हैं जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। रोजाना आपको रेवाड़ी की बड़ी खबरें हमारे चैनल पर मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद।